कब्ज़ यानी constipation आजकल एक आम समस्या का रूप ले चुका है, जिससे हर दूसरा या तीसरा व्यक्ति जूझ रहा है। ये कब्ज यानी constipation होता क्या है और हमें कैसे पता चले कि हमें constipation ही है? यदि हफ्ते में दो से तीन बार आपको अपना स्टमक क्लियर करने में परेशानी होती है, यानी अगर हिंदी भाषा में कहूँ तो अपना मल त्याग करने में समस्या उत्पन्न होती है, तो मेडिकल टर्म में इसे हम कब्ज़ यानी constipation कहते हैं। कब्ज़ किसी भी उम्र के व्यक्ति को हो सकता है, लेकिन अधिकतर मामलों में ये अधेड़ उम्र के लोगों में ज़्यादा देखा जाता है। और अगर रेगुलर रूप से आपका स्टमक क्लियर नहीं होता है, पेट साफ नहीं होता है, तो ये कब्ज यानी constipation एक गंभीर बीमारी का रूप भी ले सकता है। हमारा खान पान, हमारी इरेगुलर डाइट और ढंग से फिजिकल एक्टिविटी ना करना कब्ज़ की समस्या को बढ़ाता ही चला जाता है। तो दोस्तों, आज आपके लिए लेके आई हूँ एक घरेलू उपाय जिसको करने से आप पुराने से पुराने constipation यानी कब्ज़ को जड़ से ख़त्म कर देंगे। आपको कोई भी दवाई लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप देखेंगे कि आपका कब्ज़ कितनी आसानी से ठीक हो जाएगा। बस ये कुछ घरेलू मसाले हैं जिनका उपयोग करके आज हम बनाएंगे एक चूरन और इस चूरन से हम अपने कब्ज़ को नौ दो ग्यारह कर देंगे। तो कैसे बनाना है ये चूरन, ये मैं आज आपको बताती हूँ। इस वीडियो को बहुत ध्यान से आखिरी तक देखिएगा, क्योंकि पहले मैं आपको चूरन बनाना बताऊंगी, फिर बताऊंगी कि इसको कैसे इस्तेमाल करना है और उसके बाद हम बात करेंगे कि कौन लोग इसे ले सकते हैं और कौन नहीं और ये फ़ायदा कैसे देगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और बनाते हैं ये कब्ज़ को दूर भगाने वाला घरेलू चूरन। तो दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले मैं ले रही हूँ अजवाइन यानी कैरम सीड। ये हमारे घर में बहुत आसानी से मिल जाता है और अक्सर आपने देखा होगा कि बहुत सारी चीज़ों में हम इसका इस्तेमाल करते हैं। इसकी तासीर थोड़ी सी गर्म होती है। इसके फ़ायदे मैं आपको बताती हूँ कि क्यों ये कब्ज़ को दूर करने के लिए फ़ायदेमंद है और मैं क्यों इसे इस चूरन में इस्तेमाल कर रही हूँ। दोस्तों, अजवाइन में फाइबर, मिनरल, विटामिन और एंटीऑक्सीडेंट जैसे पोषक तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं और इसका इस्तेमाल करने से हमारे पेट में एसिडिटी, कब्ज़ या पेट की दर्द, ऐंठन वाली समस्याओं से हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। अब दूसरा इंग्रेडिएंट जो मैं आज इस चूरन में इस्तेमाल करने वाली हूँ वो है जीरा यानी क्यूमिन सीड। ये भी हम अक्सर अपने खाने पीने में इस्तेमाल करते हैं। दिन भर में अगर आप नमकीन चीज़ कोई बना रहे हैं तो आप जीरा उसमें ज़रूर इस्तेमाल करते हैं। जीरा पेट को साफ़ करने में मदद करता है, गैस और कब्ज जैसी समस्याओं से दूर करता है और अगर आप जीरे का इस्तेमाल रेगुलर रूप से करते हैं तो बहुत फ़ायदा मिलता है, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर पाया जाता है और यह शरीर से जो टॉक्सिक यानी बेकार की चीज़ें होती हैं ना, जो एक्चुअल में हम बाहर निकालना चाहते हैं, उन्हें बाहर निकालने में मदद करता है। अब दोस्तों बात आती है हमारे तीसरे इंग्रेडिएंट की। यहाँ हम इस्तेमाल कर रहे हैं तेज पत्ता। आपने अक्सर देखा होगा जब भी हम कुछ ग्रेवी या कुछ हैवी चीज़ें बनाते हैं तो हम करी पत्ते का इस्तेमाल ज़रूर करते हैं। ये स्वाद में तो चार चाँद लगाता ही है, साथ में हमारी पेट से जुड़ी समस्याओं को भी दूर करता है। ये एसिडिटी, पेट के ऐंठन और कब्ज को दूर करने में बहुत ही सहायक है। इसे हमें अपनी रेगुलर डाइट में ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। अब दोस्तों अगला इंग्रेडिएंट है काला नमक यानी ब्लैक सॉल्ट। आपने देखा होगा अक्सर लोग काले नमक का इस्तेमाल करते आए हैं, बहुत ज़माने से ये काले नमक का इस्तेमाल किया जा रहा है। कब्ज को दूर करने के लिए ये बहुत ही असरदार नमक होता है। क्यों? क्योंकि इसमें लेक्सेटिव गुण पाया जाता है जो गैस, एसिडिटी और कब्ज जैसी समस्याओं को दूर करने में बहुत सहायक होता है। इसलिए दादी नानी के ज़माने से काले नमक को इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों अब बात करते हैं अगले इंग्रेडिएंट की और वो है हींग। दोस्तों हींग को आज नहीं, मतलब मैं पहली नहीं हूँ जो हींग बोल रही हूँ कब्ज हटाने के लिए। हींग ज़माने से यूज़ किया जाता है। दादी नानी के नुस्खों में अगर हींग इस्तेमाल ना की जाए कब्ज और एसिडिटी दूर करने की, तो मतलब समझिए वो नुस्खा ही गलत है। जब भी पेट में दर्द होता है, भले ही वो बच्चों या बड़ों को हो, तो हमारे घर के बड़े बुजुर्ग हींग का इस्तेमाल करने के लिए बोलते हैं। और आज के इस चूर्ण में हम भी हींग का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि ये गैस, एसिडिटी, कब्ज़ को दूर करने में बहुत ही सहायक होता है। तो चलिए अभी बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई गैस पर रख दी है और गैस को लो फ्लेम में गर्म करके तीन बड़ा चम्मच मैंने इसमें अजवाइन डाल दिया है। और अजवाइन के साथ अब मैं इसमें डाल दूँगी डेढ़ चम्मच जीरा। जीरे के जो दाने लिए थे हमने वो डेढ़ चम्मच, वन एंड हाफ चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ और साथ में मैंने दो तेज पत्ते भी इसमें डाल दिए हैं। दोस्तों अब इसको मैं हल्का सा भून लूँगी। याद रखिए गैस का फ्लेम बहुत लो रखना है। हमें इन मसालों को बस थोड़ी सी गर्माहट देनी है ताकि इनकी खुशबू और ज़्यादा बेहतर हो जाए और ये और इफ़ेक्टिव रूप से काम करें। अभी ये हल्का सा गुनगुना हुआ है तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ डेढ़ चम्मच सौंफ। ये मैंने आपको पहले इंग्रेडिएंट्स में नहीं दिखाई थी, पर इसमें हमें डेढ़ चम्मच सौंफ भी डालनी है, तो वो भी मैंने ऐड कर दी। दोस्तों अगर सौंफ के फ़ायदे की बात करूँ तो सौंफ हमारे शरीर को बहुत ही फिट रखता है, हमारे स्टमक को ही नहीं, हमारी स्किन और हमारी बॉडी को बहुत अच्छा रखता है। इसमें भी बहुत अच्छी मात्रा में फाइबर पाया जाता है जो हमारे स्टमक को क्लियर करने, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक करने यानी हमारे पाचन तंत्र को ठीक करने के लिए बहुत ही कारगर होता है। तो अब देखिए इसमें से हल्की हल्की सी खुशबू आने लग गई है, महक आ रही है अच्छे से मसालों की। तो अभी मैं क्या करूँगी, गैस को कर दूँगी बंद और इसे हल्का सा ठंडा करने के लिए मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है।
हमने इन सारी चीज़ों में हींग को नहीं डाला था, तो अब मसाले ये गर्म हैं तो मैंने हींग इसके ऊपर रख के थोड़ा सा ढक दिया है ताकि इन मसालों की गर्माहट के साथ हींग भी गर्म हो जाए। मैंने सारे ही मसाले ग्राइंडिंग जार में डाल दिए हैं और अब मैं इसमें डालूँगी आधा चम्मच, आधा बड़ा चम्मच काला नमक, जो मैंने आपको दिखाया था। पिसा हुआ है लेकिन फिर भी मैं डाल दे रही हूँ ताकि इसमें जो गुठलियाँ हैं वो हट जाएं। और इसके साथ मैं डालूँगी इसमें एक बड़ा चम्मच आंवला। दोस्तों, अगर आंवले की बात करूं कि क्यों डाल रहे हैं इसमें और क्या फ़ायदा होता है, तो आपको बता दूं कि आंवले का चूर्ण पाचन तंत्र को बहुत मजबूत बनाता है। आंवले को अगर हम नियमित रूप से खाते हैं तो ये एसिडिटी, कब्ज़ को दूर करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। फाइबर की भरपूर मात्रा पाई जाती है, तो अगर आपके पास आंवले का पाउडर नहीं है तो आप इस तरह का मार्केट में आ रहे हैं, इस समय सीज़न है आंवले का, आंवला लेके उसको सुखा सकते हैं और उसका पाउडर बना सकते हैं। आंवला ना केवल आपके शरीर से एक्स्ट्रा फैट को कम करता है, विटामिन सी रिच होता है तो आपकी स्किन और बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, हेयर ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है और शरीर में जो एक्स्ट्रा कोलेस्ट्रॉल होता है उसे भी कम करने में सहायता करता है। तो एक तीर चलाएंगे और ढेर सारे फ़ायदे पाएंगे। तो देखिए, इस तरह से मैंने एक फ़ाइन सा पाउडर, बिल्कुल महीन सा इसका पाउडर बना के तैयार कर लिया है। अब पाउडर तो तैयार हो गया, अब इसको इस्तेमाल कैसे करना है, तो देखिए इसको इस्तेमाल हम दो तरीके से कर सकते हैं। एक, आप सीधे चूरन भी खा सकते हैं। चूरन कितना खाना है, आधा चम्मच हमें इसका चूरन इस्तेमाल करना है। और चूरन किस समय इस्तेमाल करना है, आपको सुबह उठना है, खाली पेट, आपने कुछ भी खाना नहीं खाया है, सीधे उठते ही सबसे पहले आपको आधा चम्मच ये चूरन लेना है और उसके साथ आपको एक बड़ा ग्लास गर्म पानी का पी लेना है। पानी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, गुनगुने पानी से आप शुरुआत करेंगे, क्योंकि एकदम से जब अगर हम गर्म पानी पीते हैं ना, अगर हम रेगुलरली नहीं पी रहे हैं तब भी हमारा पेट थोड़ा सा टाइट हो जाता है। तो अगर आप गर्म पानी, जैसे विंटर्स के सीज़न आते हैं और गर्म पानी पीना शुरू करते हैं, तो पहले हल्का गुनगुने पानी से शुरू कीजिए और फिर उसकी टेम्परेचर को बढ़ाइए पानी के। फिर भी बहुत ज़्यादा गर्म पानी मत पीजिए, वो आपके सिस्टम के लिए, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए अच्छा नहीं होता है। तो अभी क्या करेंगे कि आप या तो आधा चम्मच चूरन ऐसे ही ले लीजिए और गर्म पानी पी लीजिए। दूसरा एक तरीका हो सकता है कि आप एक कप या एक गिलास, बड़ा गिलास पानी लीजिए, गुनगुना पानी, और उसमें ये आधा चम्मच चूरन डाल देंगे। आधा चम्मच चूरन डालने के बाद आप इसे अच्छे से मिला लीजिए और चाय की तरह इसकी चुस्कियाँ मारते हुए इसको पीजिए। एक बात मैं आपको यहाँ बता दूँ कि इसका स्वाद बहुत ज़्यादा आपको टेम्प्ट नहीं करेगा, इतना मतलब चाय जैसा कुछ इसमें टेस्ट नहीं आएगा, थोड़ा सा आपको ये बिटर लगेगा, लेकिन इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा होंगे। आप अगर रेगुलर इसको इस्तेमाल करेंगे तो विद इन थ्री फोर डेज़ के अंदर आप इफ़ेक्ट देखेंगे कि आपका स्टमक कितना अच्छे से क्लियर होने लगेगा।
एसिडिटी, कब्ज़ की जो प्रॉब्लम है वो आपकी दूर होने लगेगी। और एक फ़ायदा और होगा कि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा अच्छी लगने लगेगी। रेगुलर इस्तेमाल कीजिए। एक बात का ध्यान दीजिए, अगर इसमें से कोई भी इंग्रेडिएंट, कोई भी इंग्रेडिएंट आपको सूट नहीं करता है, आपको उससे एलर्जी है, तब आप वो इंग्रेडिएंट इसमें नहीं डालेंगे। अगर आप प्रेग्नेंट हैं और या आपका कोई ट्रीटमेंट चल रहा है, कोई चीज़ की एलर्जी है या कोई ट्रीटमेंट चल रहा है, तब भी आप इस चूरन का इस्तेमाल करने से बचें। अगर मैं दोबारा कहूँगी, अगर इनमें से किसी भी इंग्रेडिएंट जो हमने इस चूरन में इस्तेमाल किया है आपको उससे एलर्जी है, तो आप इस चूरन से वो इंग्रेडिएंट को हटा दीजिए। और अगर आपका कोई मेडिकल ट्रीटमेंट चल रहा है या आप किसी तरह की दवाइयाँ ले रहे हैं जो पेट में ज़्यादा गर्मी करती हैं, तब भी आप इस चूरन को अवॉइड कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप इस चूरन को लेके देखिए, चार से पाँच दिनों के अंदर आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा दिखने लगेगा। और अगर आप इसे अपनी रेगुलर डाइट में शामिल करेंगे तो वाकई में आपके शरीर से ये कब्ज़ नामक रोग दूर हट जाएगा। तो आप ये रेमेडी ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मुझे कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेमेडी कैसी लगी। मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। और अगर आपके फैमिली में किसी और को भी एक कब्ज़ की प्रॉब्लम है तो उसके साथ ये वीडियो शेयर करना मत भूलिएगा। जल्दी ही मिलती हूँ एक और बहुत अच्छी घरेलू रेमेडी के साथ जो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगी।